फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro Android mobile phone में आप जब भी अपने फ़ोन से कॉल करते हैं तो phone karte samay awaaz जो है नहीं आती है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हम अपने मोबाइल से फ़ोन करते हैं तो आवाज़ नहीं आती है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन में ये जो फाइल का ऐप होता है ना, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है, ठीक है। इस ऐप के अंदर आपको जो है नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस पेज में आपको नीचे एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है। अब इस वाले पेज पे आपको नीचे की साइड ये स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपको अपने फोन को ना एक बार रीस्टार्ट जरूर कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का जो ऊपर की साइड जो ईयर स्पीकर होता है ना, जो आप, आप, आप अपने फोन के फोन को जो कान पे लगाते हैं, वो वाला ईयर स्पीकर आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण आवाज़ जो है नहीं आती है। तो ध्यान रखना है ईयर स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो उसके अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं डैमेज हो सकते हैं और फोन का ईयर स्पीकर खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखना है हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको ये सर्च बार पे आपको टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है erase all data factory reset. Factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज पे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। नीचे एक पेज आता है, इसमें आपको इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन में जो कॉल की आवाज़ नहीं आ रही है ना, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फ़ोन का डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।